Welcome back to working thoughts. आज इस सेशन में झारखंड जीएस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें बेसिकली जो है करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके को जो है बताया गया है। पहला क्वेश्चन है, अभी हाल में झारखंड के किस शिक्षा संस्थान के द्वारा अपना पंद्रहवां स्थापना दिवस जो है मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आईआईएम रांची। ठीक है, Indian Institute of Management Ranchi के द्वारा जो है पंद्रहवां स्थापना दिवस जो है मनाया गया है। और ये कब इसका स्थापना हुआ था आईआईएम रांची का? 15 दिसंबर 2009 को। आईआईएम रांची का जो स्थापना हुआ था कब हुआ था? 15 दिसंबर 2009 को इसका स्थापना हुआ था। ठीक है, और इस साल जो स्थापना दिवस हुआ है उसमें जो है जो चीफ गेस्ट थे, ठीक है, जो चीफ गेस्ट थे वो कौन थे? झारखंड के जो करंट राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन। क्या नाम है इनका? सीपी राधाकृष्णन। ठीक है, ये जो है महाराष्ट्र के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं और ये जो दसवें, ठीक है, राज्यपाल हैं झारखंड के राज्यपाल हैं। अगर कार्यवाहक राज्यपाल जो थे, झारखंड में एक कार्यवाहक राज्यपाल भी रहे हैं, और अगर उनको जो है शामिल नहीं किया जाएगा ये तब दसवें हो जाएंगे, लेकिन अगर उनको शामिल किया जाएगा तो फिर ये ग्यारहवें हो जाएंगे। ठीक है, जो झारखंड के प्रथम राज्यपाल रहे हैं वो कौन रहे हैं? ये प्रभात कुमार रहे हैं। प्रभात कुमार ये झारखंड के जो है प्रथम राज्यपाल रह चुके हैं। ठीक है, अब एक्स्ट्रा फैक्ट कुछ देखते हैं। देखिए, हाल में ही जो है एक्सएलआरआई जमशेदपुर का भी सिल्वर जुबली जो है बना है। ठीक है, Jamshed S H A D Jamshedpur, इसका जो स्थापना हुआ है ये कब हुआ है? ये 1949 को जो है इसका स्थापना हुआ है। 1949 को किसके द्वारा? सोसाइटी ऑफ जीसस के द्वारा।
सोसाइटी ऑफ जीसस के द्वारा इसका जो है स्थापना किया गया है। उसका जो मेन है, जो स्थापना के लिए है, वो कौन है? फादर एनराइट। फादर एनराइट जो है के काफ़ी प्रयास से एक्सएलआरआई जमशेदपुर का जो निर्माण हुआ है, एनराइट, ठीक है। और ये जो है सबसे पुराना मैनेजमेंट स्कूल है। एक्सएलआरआई जमशेदपुर जो है भारत का सबसे पुराना जो है मैनेजमेंट स्कूल है। और इस बार जो है इसका 75 वर्ष पूरा हुआ है, ठीक है, सिल्वर जुबली मनाया गया है। और जो इसमें चीफ गेस्ट थे वो कौन थे? भारत के उपराष्ट्रपति जयदीप, इनका नाम है भारत के उपराष्ट्रपति का जयदीप धनखड़, ठीक है। ये कौन है? उपराष्ट्रपति, ठीक। ये तो हो गया। इसके अलावा देखते हैं इसमें, इसका करेक्ट आंसर I am Ranchi है। आईएसएम धनबाद, धनबाद इसको जो है आईआईटी का जो है दर्जा मिला हुआ है। और इसका निर्माण जो है 1926 में, 1926 ईस्वी में जो है किया गया था, रॉयल स्कूल ऑफ माइंस के तर्ज पर, ठीक है, royal school of mines London के तर्ज पर जो है के तर्ज पर इसका निर्माण किया गया था। और इसका जो निर्माता हैं, जो इसको इनोग्रेट किए थे, मतलब ये इसका श्रेय जो जाता है ये भारत के जो वायसराय थे, भारत के वायसराय, ये क्या था? लॉर्ड इरविन, लॉर्ड इरविन, ठीक है, उनके कार्यकाल में जो है ये आईएसएम धनबाद बना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि 1 जनवरी 2023 तक जो है सरायकेला खरसावां गोलीकांड के कितने वर्ष पूरे हुए हैं। देखिए, सरायकेला खरसावां गोलीकांड जो है ये मिनी जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से भी जाना जाता है। जलियांवाला बाघ हत्याकांड के नाम से, क्योंकि इसमें भी पुलिस द्वारा जो है जो आंदोलनकारी थे उन पर अंधाधुंध फायरिंग किया गया था। और जहाँ पर ये जो है अभी यह जगह शहीद स्थल के नाम से जाना जाता है, शहीद स्थल, ठीक है, शहीद स्थल से प्रचलित है, है, ठीक है। इसको जो है आदिवासी का काला दिवस बोला जाता है, आदिवासी का काला दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। देखिए इसके पीछे जो मेन रीज़न है, ये चूँकि रियासत हुआ करता था सरायकेला खरसावां, और चूँकि इस रियासत को जो है उड़ीसा में शामिल कर दिया गया था, इसी कारण से जो है जयपाल सिंह मुंडा के नेतृत्व में बहुत सारे आंदोलनकारी जो है एक मैदान में जो है अपना जन आंदोलन कर रहे थे। तो किसी बात पर विवाद हो गया और पुलिसों के द्वारा जो है जो आंदोलनकारी थे वहाँ पर क्या हो गया, काफ़ी गोलीबारी हो गई और बहुत लोगों की जो है मृत्यु हो गई। तो उसी को जो है सरायकेला खरसावां गोलीकांड के नाम से जाना जाता है। और ये जो हुआ था ये किस दिन हुआ था, ये 1 जनवरी जो है 1948, 1948, ठीक है, को हुआ था। और 1 जनवरी 2023 तक जो है इसका कितना 75 वर्ष जो है पूरा हो जाता है, 75 वर्ष पूरा, ठीक है। 1 जनवरी 1948 को जो है 75 हुआ था ये, और इसका जो है 75 वर्ष जो है पूरा हो जाता है, ठीक। और इसमें और इम्पोर्टेंट क्या है कि इसमें जो मेन थे वो कौन थे, जयपाल सिंह मुंडा थे। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा 75 वर्ष, ठीक है, पूरा होने कितने दिन वर्ष पूरे हुए हैं, 75 वर्ष। किस राज्य में बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का जो उद्घाटन किया गया है? अगर डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा तो जो है झारखंड का ये एग्जाम है तो तुरंत जो है झारखंड टिक कर दिया जाएगा और ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि इसका करेक्ट आंसर क्या है, ये तो झारखंड से बिलोंग करते हैं बिरसा मुंडा, लेकिन इनके नाम से जो है ये उड़ीसा में बनाया गया दुनिया का सबसे बड़ा जो है हॉकी स्टेडियम है, जो कि कहाँ पर, राउरकेला में बनाया गया है। ठीक है, राउरकेला में जो है स्टेडियम बनाया गया है और दुनिया का जो है सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है, सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है। ठीक है, देखिए दुनिया का सबसे बड़ा जो है हॉकी स्टेडियम ये है। और अगर इसका लगभग कैपेसिटी जो है लगभग बीस हज़ार से अधिक इसका क्या है कैपेसिटी है। ये जो है ट्वेंटी थाउजेंड कैपेसिटी लोगों के बैठने की क्षमता है, से भी उससे भी अधिक है। और ये जो एक्चुअली बनाया गया था बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, ये जो है 2023 जो हॉकी विश्व कप है, हॉकी विश्व कप है, इसकी मेज़बानी के लिए जो है ये बनाया गया था कि मेज़बानी के लिए, मेज़बानी के लिए बनाया गया था। ठीक है, हॉकी 2023 का जो हॉकी विश्व कप होने वाला था और इस बार जो है 2023 का जो है भारत इसको मेज़बानी कर रहा है और ये जो है चौथी बार है। ठीक है, ये जो है फोर्थ टाइम भारत जो है हॉकी विश्व कप का मेज़बानी कर रहा है। और ये कहाँ पर प्रस्तावित है भारत में? ये उड़ीसा में प्रस्तावित है। ठीक है, ये कहाँ पर प्रस्तावित है? उड़ीसा में प्रस्तावित ऑलरेडी जो है हो चुका है 2023 का, ये लगभग जनवरी में हुआ है। ठीक है, और इसमें केवल इम्पोर्टेंट है दुनिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहाँ? उड़ीसा राउरकेला में है और ये बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। और इस जो हॉकी स्टेडियम इसका उद्घाटन जो किए थे ये कौन है? वहाँ के उड़ीसा के सीएम हैं नवीन पटनायक, इनके द्वारा जो है ये उद्घाटन किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झारखंड सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पेंशन योजना के तहत जो है प्रति महीने कितनी वित्तीय सहायता प्रदान करने की मंजूरी दी है? तो ये एक हज़ार रुपया और इसके साथ ही इनको जो है अदर बैकवर्ड क्लास जो है वर्ग में शामिल करने की मंजूरी दी गई है, में शामिल। ठीक है, नेक्स्ट है कि देश की पहली हाइड्रोजन ईंधन परियोजना कहाँ स्थापित होगी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देश की पहली हाइड्रोजन ईंधन परियोजना जो है जमशेदपुर में जो है स्थापित होगी। और जमशेदपुर के बारे में अगर बात करेंगे तो सबसे पहले हाइड्रोजन ईंधन परियोजना किसके किसके बीच का है, अगर इसके बारे में बात करेंगे तो ये जो है झारखंड सरकार, ठीक है, झारखंड सरकार एंड किसका, इसमें झारखंड सरकार है और इसके साथ ही जो है TCPL green energy solutions private limited, क्या है, T C T C P L green energy solutions private limited, ठीक है, इन दोनों के बीच जो है ये परियोजना स्थापित होगी। तो इन दोनों को ने मिलकर जो है हाइड्रोजन ईंधन परियोजना स्थापित करने का प्लान बनाया है। और ये जो TCPL green energy solutions private limited है ये एक संयुक्त उद्यम है, ठीक है, संयुक्त उद्यम है किनका, ये ऑफ दो इसमें है, एक तो टाटा मोटर है, ठीक है, टाटा मोटर है और क्या है, कमिंस इंक है, ठीक है, Tata motor and Cummins Inc है, कमिंस इंक, और ये कहाँ का है, यूएसए का कंपनी है। तो इन दोनों के द्वारा जो है ये TCPL green energy solutions private limited बनाया गया है। तो इसी के साथ झारखंड सरकार ने मिलकर जो है देश की पहली हाइड्रोजन ईंधन परियोजना जो है जमशेदपुर में स्थापित करने का योजना बनाया है। अब अगर जमशेदपुर की बात करेंगे, ठीक है, जमशेदपुर को जो है हम टाटा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, जमशेदपुर को टाटा के नाम से भी जानते हैं। अब जमशेदपुर की बात करेंगे तो जमशेदपुर जो है मुख्यालय किसका है, हेडक्वार्टर ऑफ पूर्वी भूम सिंहभूम, ईस्ट सिंहभूम का, ठीक है। और पूर्वी सिंहभूम की अगर बात करेंगे तो ये जो है इसका निर्माण कब कराया गया था, आप कमेंट कीजिए। और जमशेदपुर जो है, ठीक है, जमशेदपुर जो है ये जो झारखंड की एकमात्र जो है स्वतंत्र रूप से जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, कौन नदी? स्वर्ण रेखा नदी। स्वर्ण रेखा नदी जो है झारखंड की एकमात्र ऐसी नदी है जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ये कौन है? स्वर्ण रेखा। और इसकी जो सबसे बड़ी सहायक नदी है कौन? खरकई। खरकई जो है स्वर्ण रेखा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। ये इन दोनों का जो है संगम पर कौन स्थित है? जमशेदपुर। ठीक है, अगर पूछा जाएगा जमशेदपुर किन दो नदी के संगम पर स्थित है, तो स्वर्ण रेखा और खरकई का जहाँ जो मिलता है उन्हीं के संगम पर जो है जमशेदपुर जो है स्थापित है। और इसमें जो है एक जुबली पार्क, जमशेदपुर कहाँ पर है, जुबली पार्क कहाँ पे है? ये जमशेदपुर में है। और इसके साथ ही जो है कीनन स्टेडियम, ठीक है, कीनन स्टेडियम पूछा जाएगा। ये सभी static gkJSSC इंपॉर्टेंट है। कीनन स्टेडियम जिसको जो है टेम्पल गार्डन के नाम से भी जाना जाता है, गार्डन। अगर कीनन गार्डन का जो है कीनन स्टेडियम का पुराना नाम क्या है? Temple garden. और इसका जो रखरखाव करने का काम करता है ये टाटा स्टील करता है, ठीक है। और जुबली पार्क भी कहाँ है? जमशेदपुर में, ठीक है। इसके अलावा अगर देखा जाए ये सभी तो इम्पोर्टेंट हो गए। देखिए तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जमशेदपुर हो गया। अब रांची के बारे में अगर देखेंगे तो रांची को जो जिला बनाया गया ये कब बनाया गया है? 1899 में। और किस प्रमंडल का हिस्सा है ये? दक्षिणी छोटा नागपुर, ठीक है, दक्षिणी छोटा नागपुर का जो है ये हिस्सा है, ठीक है। यहाँ पर रॉक गार्डन, ठीक है, कहाँ है रॉक गार्डन? ये भी रांची में है। इसके अलावा यहाँ पर पहाड़ी मंदिर है, ठीक है। उसके बाद सूर्य मंदिर कहाँ है? ये भी रांची में है। फिर जगन्नाथ मंदिर जो है ये भी कहाँ है? रांची में है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ वाटरफॉल की अगर बात करेंगे तो कौन है? हुंडरू वाटरफॉल, वाटरफॉल है, दसम वाटरफॉल है, जौनहा वाटरफॉल है, ठीक है। जौनहा वाटरफॉल जो है ये राड़ू नदी पर है।
अच्छा, इसको जो है गौतम आ, के नाम से जो है गौतम बुद्ध है, तो यहाँ पर जो है जौना वाटरफॉल में जो है ये इनको गौतम धारा वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। दसम वाटरफॉल जो है ये कांची नदी पर है, एक है कांची नदी पर, रिमिक्स वाटरफॉल भी है कांची नदी पर। हुंडरू वाटरफॉल जो है ये स्वर्ण रेखा नदी पर है, ठीक है। तो ये सभी जो है इम्पोर्टेंट वाटरफॉल हैं जो कहाँ पर, रांची में है, इसलिए रांची को जो है सिटी ऑफ वाटरफॉल कहा जाता है, वाटरफॉल कहा जाता है, यानी कि झरनों का शहर, झरनों का शहर। रांची से जो है 40 किलोमीटर की दूरी पर जो है मैक्लूसीगंज है, मैक मैक्यूल मैक्यूलसीगंज, ठीक है, मैक्लुस्कीगंज है। ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ ये एंग्लो इंडियन का गांव है और इसको जो है झारखंड का लंदन कहा जाता है, झारखंड का लंदन कहा जाता है। इसको गोरों का गांव भी कहा जाता है, गोरों का गांव भी कहा जाता है, ठीक है। ये सभी पॉइंट जो है इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा अगर ये भी हो गया, अब देखिए धनबाद की अगर बात करेंगे, ठीक है, धनबाद की बात करेंगे तो धनबाद, तो धनबाद जो है ये कब नाइनटीन सॉरी 1956 में जो है इस ज़िला का निर्माण किया गया है। अगर हम बोकारो की बात करेंगे तो बोकारो ज़िला का निर्माण जो है ये कब किया गया है, ये 1991 में किया गया है, ठीक है, 1991 में किया है, वो भी कब, 31 मार्च को, ठीक है, 31 मार्च 1991 को बोकारो जिला का निर्माण किया गया है। और धनबाद का जो है निर्माण कब किया गया, 1956 में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अभी हाल ही में एचईसी का सीएमडी किसे बनाया गया है, किसे नियुक्त किया गया है? एचईसी यानी कि हैवी इंजीनियरिंग, हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये कहाँ पर है? ये झारखंड के रांची में स्थित है, ठीक है। इसको जो है कारखानों का कारखाना भी कहा जाता है। और इसकी जो स्थापना हुई थी ये 1958 में इसका स्थापना हुआ था, ठीक है। जो भारत गणतंत्र हुआ था उसके आठ साल के बाद जो है ये इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। और ये कहाँ पर? रांची, हटिया के नज़दीक रांची में स्थित है। और ये जो है किसकी मदद से बना था? विद द हेल्प ऑफ, एक तो रूस हो गया और चेक स्लोविया, चेक चेको स्लोवाकिया, वाकिया, ठीक है, चेकोस्लोवाकिया की मदद से जो है, इन दोनों की मदद से जो है एचईसी का निर्माण किया गया है। और एक इसका इम्पोर्टेंट है कि इसको जो है आधुनिक भारत का जो है मंदिर कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? आधुनिक भारत का मंदिर, ठीक है, आधुनिक भारत का मंदिर जो है मंदिर कहा गया किसके द्वारा? ये जवाहरलाल, जवाहरलाल, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो है इसको जो है क्या कहा गया? आधुनिक भारत का क्या कहा गया? मंदिर कहा गया, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट आता है कि सीएमडी किसको बनाया गया है? ये के एस मूर्ति को, ठीक है, के एस मूर्ति को जो है ये सीएमडी बनाया गया है। के एस मूर्ति मतलब के सदाशिव मूर्ति, ठीक है। ए के बेहरा कौन है? एडमिनिस्ट्रेशन के डायरेक्टर हैं। ये कौन है? डायरेक्टर हैं, कार्मिक विभाग के जो है डायरेक्टर हैं। तो इसका correct answer option number D हो जाएगा। झारखंड के किस जिले में नैनो यूरिया संयंत्र की आधारशिला रखी गई है? ये जो है नैनो यूरिया संयंत्र जो है इसका जो फिफ्थ यूनिट है, पांचवी इकाई जो है, ठीक है, ये कहाँ पर? ये जसीडीह, जसीडीह जो कि देवघर में है, वहाँ पर रखी गई है। और इसका जो शिलान्यास किया गया है ये जो गृह मंत्री हैं, भारत के गृह मंत्री के द्वारा, कौन है? अमित शाह, इनके द्वारा जो है रखा गया है। अब देखिए ये जो है नैनो यूरिया संयंत्र इफ्को के द्वारा, ठीक है, इफ्को जो है ये मतलब क्या हो गया, इफ्को मतलब हो गया, अगर इसका फुल फॉर्म देखा जाए तो क्या होता है, इंडियन फार्मर्स, ठीक है, इंडियन फार्मर्स एंड फर्टिलाइजर्स मतलब यूरिया फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव लिमिटेड, ठीक है, कोऑपरेटिव लिमिटेड। तो ये जो है विश्व का सबसे बड़ा उर्वरक सहकारिता संघ है, ठीक है, संस्था है, विश्व का सबसे बड़ा जो है उर्वरक सहकारिता संस्था है। और इसके जो अध्यक्ष हैं, चूँकि ये न्यूज़ में है तो इसका अध्यक्ष भी पूछा जा सकता है, इसका अध्यक्ष कौन हो गया, दिलीप भाई संघानी, दिलीप भाई संघानी। इफ्को का अध्यक्ष कौन हो गया, दिलीप भाई संघानी, ठीक है। और ये जो प्रोजेक्ट है ये कितना है, 450 करोड़ रुपया के लागत से जो है बनने जा रहा है। तो ये कहाँ पर है, ये देवघर में स्थित है, ठीक है। रांची का जिला का निर्माण कब, 1899 में। रांची, रांची जिला का जो निर्माण होगा, रांची जिला का निर्माण कब किया गया है, ये 1899 में जो है इसका निर्माण किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, तो लातेहार, देखिए यहाँ लातेहार है, तो लातेहार का जो है ये कितना है, चार अप्रैल, चार अप्रैल को 2001 को, ठीक है, 4 अप्रैल 2001 को इसका निर्माण किया गया है लातेहार का। और देवघर जो है, यहाँ पर देवघर है, तो देवघर जो है इसका जो निर्माण किया है, इसके जिला जो बनाया गया है 1981 में बनाया गया, ठीक है। इसको जो जिला बनाया गया है ये कब बनाया गया है, 1981 में बनाया गया है। और इसका जो इसमें अगर 2 साल जोड़ दें 1983 में, तो गोड्डा की बात करें एंड गुमला की बात करेंगे, गोड्डा और गुमला दोनों 1983 में बना है, ठीक है। देवघर का कितना 1981, तो उससे दो साल बाद जो है गोड्डा और गुमला का निर्माण हुआ है। अगर हमको लातेहार का याद है तो इसमें 26 दिन और ऐड करेंगे तो ये सिमडेगा का हो जाएगा, ठीक है। 30 अप्रैल 2001 को जो है सिमडेगा का निर्माण हुआ है, ठीक है। अब देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है कि देवघर का बहुत सारा नाम है। उपनाम अगर देवघर के बारे में जाना जाए तो देवघर का उपनाम क्या-क्या है ये भी जानना इम्पोर्टेंट है। देखिए देवघर को जो है हरित किवाना, हरित किवाना ग्रीन फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है, हरित किवाना के नाम से। Lightning safe city, lightning safe city के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इसको रावण का हेलीपैड कहा जाता है, रावण का हेलीपैड के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सभी जो है देवघर के उपनाम हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो है मनोकामना मंदिर है, बाबा बैद्यनाथ धाम जो कि भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक, और ये जो है एकमात्र ये शिवलिंग है जहाँ पर जो है मंदिर है जहाँ पर पंसुल स्थापित है, स्थापित है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देवघर हो गया। झारखंड में उड़ान परियोजना के, उड़ान योजना के तहत जो है खोले जा रहे तीन नए एयरपोर्ट में कौन शामिल नहीं है? दुमका भी है, जो पूर्वी सिंहभूम में धालभूम पड़ता है वो भी है, और बोकारो भी है। इसमें कौन शामिल नहीं है? गोड्डा शामिल नहीं है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर पूछ रहा है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो शामिल नहीं है ये कौन हो जाएगा? गोड्डा हो जाएगा, ठीक। गोड्डा जो है बना है ये कब बना है? 1983 में बना है। गोड्डा का निर्माण कब हुआ है? ये 1983 में जो है गोड्डा का निर्माण हुआ है। बोकारो की बात करेंगे तो बोकारो का 1991 में जो है ये निर्माण हुआ है बोकारो का। अगर एग्जैक्ट डेट बोलेंगे तो 31 मार्च, ठीक है। अब देखिए धालभूम, धालभूम यहीं से जो है अंग्रेजों का झारखंड में एंट्री हुआ है, ठीक है। अंग्रेजों की एंट्री, एंट्री इन झारखंड, किसके नेतृत्व में? फर्ग्यूसन के नेतृत्व में, ठीक है। दुमका जो निर्माण हुआ है, ये दुमका जो है झारखंड की उपराजधानी है और इसका निर्माण अठारह सौ जो है पचपन में किया गया है। इस जिला का निर्माण जो है 1855 में किया गया है। अगर अब दुमका की बात की जाए, दुमका में जो है इम्पोर्टेंट अगर रिवर देखें तो मयूराक्षी रिवर है, जो कहाँ से निकलती है? ये देवघर के त्रिकुट पहाड़ से निकलती है, त्रिकुट पर्वत से निकलती है देवघर, ठीक है। फिर क्या है, यहाँ पर ब्राह्मणी रिवर है, ब्राह्मणी रिवर है, ब्राह्मणी रिवर है, ये इम्पोर्टेंट रिवर हो गया। फिर जो है यहाँ तातलोई गर्म जल कुंड है, ठीक है। तो सबसे अधिक अगर हॉट वाटर स्प्रिंग बोलेंगे, ये भी इम्पोर्टेंट है कि सबसे अधिक अगर झारखंड में बोला जाए तो हॉट वाटर स्प्रिंग जो है वो कहाँ है? दुमका में ही है, ठीक है। और एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पर मलूटी है, मलूटी है जिसको मंदिरों का गांव कहा जाता है। अगर मंदिरों की शहर की बात करेंगे तो कौन हो गया? देवघर हो गया, ठीक है। मंदिरों का गांव बासुकीनाथ, ये इसको, इसका निर्माण, इसको जो बनाया गया था बसाकी तांती के द्वारा, ये किस जाति से? हरिजन जाति से थे, ठीक है। जाति पूछा जाता है तो ये बसाकी तांती जो है हरिजन जाति से। और बासुकी बाबा का जो ऐसा माना जाता है जो समुद्र मंथन हुआ था उसमें जो रस्सी का काम किया था वो कौन किए थे? ये बासुकी बाबा ही किए थे, ठीक है। झारखंड के किस जिले को best district of hockey Jharkhand award के नाम जाना जाता है? तो हॉकी में जो है जितने भी फेमस खिलाड़ी है वो कहाँ पर? सिमडेगा में, इसीलिए सिमडेगा को ही जो है best district of hockey Jharkhand award दिया गया है। अगर सिमडेगा का जिला कब बनाया गया सिमडेगा को, ये हो गया 30 अप्रैल 2001 को, ठीक है। और इससे अगर 26 दिन पहले अगर बोलें तो 4 अप्रैल 2001 को जो है किसका निर्माण किया गया है? लातेहार का, ठीक है, लातेहार का हो गया 4 अप्रैल 2001 को लातेहार का और 30 अप्रैल 2001 को सिमडेगा का। अगर गुमला की बात करेंगे तो गुमला 1983 में, गौ से गुमला, गौ से गोड्डा, गोड्डा भी कौन सा हो गया 1983 में। ठीक है, अब खूंटी की बात करेंगे तो खूंटी का जो निर्माण किया गया है ये 12 सितंबर 2007 को जो है इसका निर्माण किया गया है। ठीक है, इसका जो निर्माण हुआ है कब हुआ है? 2007 में हुआ है और कब? 12 सितंबर 2007 को, एग्जैक्ट 12 सितंबर को। ये जो है दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल का जो है हिस्सा है। अब अगर सिमडेगा की बात करेंगे तो यहाँ पर ये है कि झारखंड का जो है सबसे कम घनत्व वाला जिला, ठीक है, सबसे कम जो है जनसंख्या घनत्व वाला जिला, जनसंख्या घनत्व वाला जिला, तो सबसे कम जो जनसंख्या घनत्व है ये कहाँ पर है? सिमडेगा जिला में है। ठीक है, और ये गुमला की 18 मई को एग्जैक्ट डेट 18 मई उन्नीस सौ तिरासी। ठीक हो गया। अच्छा, खूंटी जो है, खूंटी के उलिहातू में किसका जन्म स्थल है ये कमेंट कीजिए आप। ठीक है, और रांची को जो है झरनों का शहर कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट और आखिरी क्वेश्चन, हाल में ही झारखंड में जो है टाटा स्टील के द्वारा जो है प्लास्टिक की सड़क बनाने के लिए झारखंड के किस शिक्षण संस्थान के साथ एमओयू में यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि समझौता किया गया है, किस लिए? प्लास्टिक की सड़क बनाने के लिए। तो ये टाटा स्टील और NIT Jamshedpur, national institute of technology Jamshedpur के बीच में जो है ये समझौता किया गया है। अब देखिए टाटा स्टील जो है इसका पुराना नाम ये क्या है? Old name TISCO. Old name इसका क्या था? TISCO. Tata iron and steel corporation limited, ठीक है, corporation Tata and iron steel company, Tata iron and steel company, Tata Iron and steel, iron and steel company के नाम से इसको जाना जाता था। बट इसको जो है 2005 में इसका नाम बदल के जो है नेम चेंज कर दिया गया, नाम बदलकर क्या रख दिया गया, टाटा स्टील। ठीक है, 2005 में इसका जो है नामकरण कर दिया गया टिस्को का। और जो टाटा स्टील के जो ओरिजिनल संस्थापक हैं ये कौन है, इसका नाम क्या है, इसका नाम दोराज दोराबजी टाटा, दोराब जी टाटा। ठीक है, ये टाटा स्टील के संस्थापक हैं। इसका जो स्थापना दिवस मनाया जाता है 3 मार्च को। स्थापना दिवस जो है टाटा स्टील का कब मनाया जाता है, ये 3 मार्च को मनाया जाता है, 3 मार्च को। ठीक है, और इसके लिए एक इम्पॉर्टेंट है कि ये जो है भारत का सबसे पहला जो है इस्पात संयंत्र अगर बोला जाए तो ये कौन है, ये टाटा स्टील है। और भारत का सबसे पहला और सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र जो है यही है टाटा स्टील। ठीक है ना, तो ये 10 इम्पॉर्टेंट जो है करंट अफेयर्स थे। इसमें कुछ स्टैटिक जीके भी आपको देखने को मिले हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching working thoughts.